कि नमस्कार दोस्ते स्वागे थे आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल और नेश्ट एजाम में तो दोस्तों कल आपका फर्स्ट राउंड ऑफ कॉंसलिंग का रिजल्ट आया और मतलब आपके जो रिजल्ट के देखकर और जो अपने मेसेजिज बे बेजे और लॉट्मेंट लेटर बेजे उनको देखके मदब दिल बहुत कुश्छ हो गया ठीक है पुरीक बरे मेंने लिस्ट मिना रखे है कि किन कि स्टुडेंट्स को हमारा गॉर्मेट कॉलिज मिला और किस कि स्टुडेंट को जो प्राइबेट ही चाहिए था उनको से मै वही वाले यहां पर नोट करें वैसे प्राइबेट तो थाउजन प्रस स्टुडेंट थे जिन्होंने मेरे को अपना लॉट्मेंट लेटर भीज दिया था कल के दिन मतलब मुए इस मान की चलो की शाम को साध्य पांच बज़े के बाद से लिकी रात को बारा बज़े तक मुझे मेसेज़ प्राफ्त होतर है जो भी उनकी समस्य आया थी मैंने कोशिश की दूर करने की लेकिन आ जो वह हमारा की हमारी कौन कौन से स्टुडेंट कौन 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 से कौलिज मिला तो यह मान के चलो कि हम आज पास लगबग लबग लगबग यहां पे 45-50 मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से स्टुडेंट है हमारे जिनों ने चाहे वह पेड़ाहस थे चाहे मारे मौक टेस्ट और लाइफ शेशन से जतना श्टुटन्स को हुआ है मतलब हो इतना ज्यादा मतलब लाइफ शेशन मतलब ऐसे सर हमने सिरु आपका लाइफ सेशन लाज के दस दिनों में देखा था और हमें धर्म्शाला कॉलिच मिल गया और जो हमारे मौक थे ठीक है 5 मौक टेस्ट मनाई हो थे हमने और 5 मौक टेस्टों में से कुछ कोर्शन देखने को भी मिले थे तो मतलब यह हमारे लिए बहुत प्राउड की बात है, मतलब ऐसा ही कहूंगा हमें, क्योंकि हमने आठ मीने से, मैंने पहली बार किसी टेस्ट की त्यारी करवाई, और एक छोटे से कमरे से शुरुआत करी, मतलब कमरा बिल्कुल ऐसे है, अन और्गिनास त्रीक के से है, और इ प्रूफ के लिए आपका अलॉटमेंट लेटर भी मतलब लगा दूगा यहाँ पे, अलॉटमेंट लेटर आप उनके जो साथ में ग्रेटिंग मेसेज आया था, उसके मैं लगा दूँगा तो आप इसको बैरिफाई भी कर सकते हो, ठीक है, तो से पहले मोनिका सिंग जिनका रैंक 3 था, एक बार मैं आपको बता दो, रैंक बन जो हमारे सचीन जी थे, उनका सेलेक्शन आपका हाई कोड क्लर्क के लिए हो गये था, तो यह उन्होंने तो कॉंसलिक भरी नहीं थी, ठीक है, तो यह रैंक तो हमारा पोरे के पुरा पेटन सेंगे 123 मार्क थे, यह ओबर यह तो मैंने जर्स एक नंबर लिख दिया आपके सामने, तो सबसे पहले मोनिका सिंग, जिनको शायद आर्स में थर्ड रैंक है, फिर आपका OBC, OBC में थर्ड रैंक है, ठीक है, मन्जू चौधरी, SADP, जिनको HP मिला, इनका 9 रैंक है, पाइल 5 रैंक है, मेडिकल में है, सि यह भी शायद मैडिकल की ही है, फिर आपका आजे बर्मा, यह ST है, एक सर्विसमान कोटे से, यह मेडिकल के, स्वरी, नॉन मेडिकल के स्टूड़न्ट है, फिर शिवानी गर्ग, यह तो हमारे 112 नंबर थे इनके, और इनको मिला है HP, इनको भी रैंक 3 था, फिर है मारे पास नवेश शर्मा, नॉन मेडिकल में थे 103 नंबर थे इनके, बोले चंद, इनका 101 आपका नंबर थे, चटा रैंक एनका, सुखविंदर कॉर, फिर इनका भी तीसरा रैंक है इनका भी, देखो 3 रैंके, HP में हमारे पास 3 है, अलग लग श्ट्रीम के हो सकते हैं सारे, तमन्ना ये तो सुबह ही इनका में अलग निकाला, तो 105 नंबर ये भी नॉन मेडिकल के स्टूडन थे, और एक और भी थे, शायद बिशार बिशार करके स्टूडन थे, उनका भी HP में हंदर हो चुका है, अब देखते धरमशारा कॉलेज के लिए, धरमशारा में निशा कुमारी आ इनके इनका ठीक है, इनका धरमशारा के लिए बढ़ता, शिल्पा देवी, मेडिकल की हैं, फिर आपका रुहानी, ये तो हमारे पेड़ बैच की स्टूडन थे, पहले बाले, जो पहले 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 बाले बच्चे हैं, वो मुझे सारे याद है, ठीक है, तो क्यूंकि फरस सनेहा महता, ये चौदा रैंक है, इनका आर्स कर्रिगरी में, धेंचन डोलकर, इनका सेवन्त रांग है रैंक है आर्स में, हरितिक कश्यब, एक सो नमबर थे इनके आर्स में, शिवाली देवी, ये मेडिकल की है, इनका 34 रैंक है, शुदी शर्मा, ये आर्स की स्टुडन इनके 106 नमबर थे और 39 मार्क्स हैं फिलालिता आर्स की है 19th rank के इनका 109 नमबर थे इनके भी अंचल नौन मेडिकल 20 रैंक का 107 नमबर थे फिर हमारे पास आरेन गिल और 202 नमबर थे 16 रैंक थे साइना शर्मा यह आर्स कैटेगरी थी और इनके 100 नमबर थे कमल कांथ इनके भाई 109 नमबर थे और यह जनरल और EWS कैटेगरी में स्पोर्स कैटेगरी के स्टूडन थे और इनको फिर भी धर्म अच्प्यू नहीं मिला इनको धर्मशला से संतुर्ष ठोना पड़ा थीक है विशाली गुपता यह अधर स्टेट की है ना इनको भी आपका धर्मशला मिल चुका है तमन्ना शालनी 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 पीडेवलोडी के स्टूडन्ट है और एक स्टूडन्ट के 105 नमबर है ठीक है और हमारे पास यहां पर विशाली विवेक फिर कौन है यह शामी कुमार सनेहा फिर शिल्पा यह सारे सारे स्टूडन्ट है जिनका आपका मिल चुका है और एक दूआध थे जिनका इनको प्राइब प्राइबट ही चाहिए था अब यह आपके पास 100,000 प्लस तूडन्ट है हमारे पास जिनका मैंशे अलॉट्मेंट लेकर फिर भी कुछ का नाम य आमीता, शिवानी, प्रीती, शिका, अनिकेद, नगी, अभिलाश कुमार, रोहन, पर्मार, नेहा पर्मार है यह अधर स्टेट की हैं और उनके काफे अच्छे नमबर थी यह भी हमारे लास्ट बैस में जॉइन होती है जस्ट पंदर दिल पहले और इनको भी कॉलिज मिल ग कहां तक गई होगी, फिर है इशांत, युवनिका, अंजनकुमारी, अंशिका, शानु शर्मा, रितिका, इशांत, फिर आपका, शिवानी, प्रियंका, प्रीती, यह सावे सारे से स्टूडेंट हैं, अब बहुत सा स्टूडेंट हैं, जिन्हों को प्राइवेट ही चाहिए से या फिर किनौर से या सरो मोर से तो वो क्या करता है अपनिन आ सबसरी कोलिज ले लए खृजँ कि घृबरी ही आएगा, तो यह हमारे हमारी स्टूडेंट थे बहुत सा स्टूडेंट हुए है, बहुत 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 क्योंकि हमने 8 महीने से लगता त्यारी कर रहे थे और हमने पहली बार किसी टेस्ट की त्यारी कर वाई थे और इतना अच्छा रिस्वांस आपकी तरब से आया क्योंकि जो हमारे लाइफ से इसको मैं स्पेशल मेंशन करूंगा कि लाइफ से इतना फाइदा स्टूड़न्स को हुआ है और यह मैंने स्टार्ट किये था जो हमारे प हुआ जाए हो जो चहा रहे हो हमारे से अब बोई को ग्राइब को चाहिए हो अगर वह वह चीज पेपर में आ जाए क्योंकि मुझे पता है कि तो कौशन थे तो उसके लिए बहुत धन्यवाद आप सभी का हमारा साथ जुनने के लिए बहुत धन्यवाद और इससे आगे हम बहुत सारे क्वालिफाई करेंगे जो भी आने वाली एक्जाम है हमारे साथ बत कनेक्टर रहें चैनल को शेर करते रहें और आपको सभी को बेस्ट मिला उनको भी और जिनको गोर्मेंट मिला उनको भी बेस्ट विसी सब के लिए ही ठीक है बाकि मैंने पूरी कोशिश करी कि मैं लगबग तीन हजार मेसिजिश से मैंने सबको नवाद जय हिंद जय ही माचल